भारतीय जनता पार्टी का केरल के कालीकट में तीन दिनों का राष्ट्रीय अधिवेशन 23 सितंबर से शुरू हो रहा है। 25 सितंबर तक चलने वाले राष्ट्रीय परिषद की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शिरकत करेंगे। DD News के साथ खास बातचीत में भाजपा महासचिव Bhupender Yadav ने यह जानकारी देते हुए कहा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जन्म शताब्दी वर्ष का शुभारंभ भी परिषद की बैठक में होगा। हमारे संवाददाता राजेश राज ने Bhupender Yadav से खास बातचीत की।
केरला में भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय अधिवेशन होना है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के महासचिव Bhupender Yadav हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि आखिर क्या-क्या एजेंडा है और किन-किन बिंदुओं पर चर्चा होने की उम्मीद की जा सकती है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में हर तीन महीने में एक बार राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होती है, लेकिन राष्ट्रीय परिषद जो है वो बड़ा प्लेटफॉर्म होता है। राष्ट्रीय परिषद में लगभग इस राष्ट्रीय परिषद में 1700 के लगभग प्रतिनिधि भाग लेंगे और राष्ट्रीय परिषद के प्रतिनिधियों का चुनाव जो है वो प्रदेश प्रतिनिधि परिषद करती है और पार्टी की ये एक सालाना बहुत बड़ी बैठक होती है जिसका स्वरूप कार्यकारिणी से भी बड़ा होता है। इसमें चूँकि ये पार्टी की एक highest policy decision making body भी होती है, तो समसामयिक विषयों की दृष्टि के साथ साथ आने वाले समय में पार्टी की रीति नीति किस प्रकार से हो उसके ऊपर भी चर्चा होती है। पार्टी के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण वर्ष है कि पंडित दीनदयाल जी जो हमारी पार्टी के विचारों के प्रणेता थे और उनका ये जन्म शताब्दी वर्ष है, उस परिप्रेक्ष्य में ये अधिवेशन बहुत महत्वपूर्ण है। इसका ऐतिहासिक महत्व इसलिए भी है कि उन्नीस सौ सड़सठ में पंडित दीनदयाल जी जब कालीकट में राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ था तब जनसंघ के अध्यक्ष बने थे।
कई राज्यों में चुनाव भी होने हैं आने वाले दिनों में, क्या भारतीय जनता पार्टी अपनी स्ट्रेटजी भी उसमें तय कर सकती है?
लोकप्रिय प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में देश में एक नया सुशासन का और गरीबों के कल्याण को जो पार्टी ने रेखांकित किया है, उन सारे विषयों पे विस्तार से व्यापक रूप से चर्चा इस राष्ट्रीय परिषद के दौरान होगी।
और क्या उम्मीद की जा सकती है कि जो और समसामयिक मुद्दे हैं, जो देश में बहुत सारी जो घटनाएँ घट रही हैं,
एक राजनीतिक परिस्थिति होने के कारण जितने भी समसामयिक मुद्दे हैं उन पे अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे पार्टी पे चर्चा होती है।
भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय परिषद की जो बैठक होती है वो एक उत्सव का माहौल होता है और पूरे देश भर के कार्यकर्ता उसमें शिरकत करने के लिए आते हैं और तमाम जो पार्टी के कोर इश्यूज हैं उन पर और समसामयिक मुद्दों पर जाहिर तौर पर चर्चा उसमें होगी और निश्चित रूप से विचार किया जाएगा कि पार्टी को आने वाले दिनों में किस तरीके से आगे बढ़ाना है और कैसे पार्टी को और मजबूत करना है। कैमरामैन भीम के साथ राजेश राज, DD News, दिल्ली।